Madhya Pradesh में नगरीय निकायों के चुनाव की सुगबुगाहट तेज। 10 मई को चुनाव के लिए मतदाता लिस्ट का प्रकाशन। सीएम शिवराज ने सभी कलेक्टरों से मांगी रिपोर्ट। छिंदवाड़ा में पूर्व सीएम कमलनाथ की हनुमान भक्ति, हनुमान मंदिर में की पूजा अर्चना, कहा हनुमान जयंती शक्ति का प्रतीक है। भोपाल में हनुमान मंदिर से निकलने वाला चल समारोह कैंसिल। इंटेलिजेंस इनपुट के बाद चल समारोह किया गया कैंसिल। जुलूस में सांप्रदायिकता और अशांति फैलाने की जताई आशंका। राजधानी भोपाल में हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल देखने को मिली, जहां श्रीमद् भागवत कथा के समापन के अवसर पर मुस्लिम समाज के लोगों ने फूलों की बारिश की। शहडोल के अर्जुली पहुंचा हाथियों का दूसरा दल। 3 हाथियों का दल पहुंचा अर्जुली गांव। हाथियों के दल के आने से ग्रामीणों में दहशत। स्कूल पंचायत भवन में रहने को मजबूर ग्रामीण। बालोद में News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh की खबर का बड़ा असर। अनिला बेड़िया लिखेंगी सरकार को पत्र। खबर दिखाने के बाद शासन प्रशासन का ध्यान किया आकर्षित। आसमान और पेड़ों के नीचे पड़ी थी दुर्लभ और प्राचीन मूर्तियां। भोपाल में हॉकर कॉर्नर और बाजार को मिलेगा पुरस्कार। नगर निगम के ने की स्वच्छता पुरस्कारों की घोषणा। 1 से 15 मई तक किया जाएगा निरीक्षण। 100 अंकों की होगी प्रतियोगिता। जीतने पर 3-3 अलग कैटेगरी में पुरस्कार दिया जाएगा। गुना में हनुमान जयंती पर टेकरी मंदिर में मेला। 3 दिवसीय मेले का हुआ शुभारंभ। मंदिर में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। भक्तों ने किए भगवान के दर्शन पूजन। खरगोन में पटरी पर लौट रही जिंदगी। कर्फ्यू में दी गई ढील। सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक कर्फ्यू में ढील। दूध, सब्जी, फल सहित दवाई खरीदने के लिए मिली छूट। कलेक्टर ने जारी किया आदेश। खैरागढ़ के रुझान पर सुशील आनंद शुक्ला का बयान। कांग्रेस सरकार के कामों से जनता वाकिफ। कांग्रेस संगठन की मजबूती का परिणाम है। खैरागढ़ की जनता ने कांग्रेस पर भरोसा जताया है। कांग्रेस की ऐतिहासिक जीत होगी, शुक्ला जी का बयान। शिवनी में दर्दनाक हादसा। खड़े ट्रक से टकराई कार। हादसे में 2 की मौत, 2 घायल। नागपुर से जबलपुर जा रहे थे कार सवार। NH 44 पर लखनादौन के पास हुई घटना। इंदौर में फूड डिलीवरी बॉय से मारपीट का मामला। पुलिस ने मारपीट करने वाले दोनों बदमाश को किया गिरफ्तार। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पुलिस ने की गिरफ्तारी। बाइक निकालने को लेकर हुआ था विवाद। विवाद के बाद बदमाशों ने की थी युवक की पिटाई। सागर में ट्रैक्टर में रखी फसल में लगी आग। गेहूं की फसल जलकर हुई राख। शॉर्ट सर्किट के चलते लगी आग। किसान ने लापरवाही का लगाया आरोप। बड़वानी में अवैध रेत परिवहन के खिलाफ कार्रवाई। 2 डंपर जब्त। 17,000 रुपए का जुर्माना लगा। अवैध रेत परिवहन कर रहे 2 डंपर किए गए जब्त। 105 क्विंटल गेहूं से भरा मिनी ट्रक भी किया जब्त। Madhya Pradesh में जारी है गर्मी का सितम। भोपाल में गर्मी ने तोड़ा 32 साल का रिकॉर्ड। 32 साल के बाद सबसे गर्म रहा अप्रैल का पहला पखवाड़ा। 14 दिनों तक 40 डिग्री के आसपास रहा पारा। डिंडोरी में स्वच्छता को लेकर हुआ मैराथन दौड़ का आयोजन। 600 से ज्यादा लोगों ने लिया हिस्सा।
हरदा में हनुमान जयंती के दौरान शहर में शांति बनाए रखने के लिए पुलिस ने निकाला फ्लैग मार्च। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस ने निकाला मार्च। कवर्धा के पंडारिया में लोगों ने सटोरियों और अवैध शराब की बिक्री करने वाले के मामले में थाने में की शिकायत, पुलिस ने कार्रवाई करने की कही बात। उमरिया में पति ने की पत्नी की हत्या, बिना बताए पत्नी के मायके जाने से नाराज था पति, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। धमतरी में तेज रफ्तार हाईवा ने बाइक सवार को मारी टक्कर, हादसे के बाद हाईवा और बाइक में लगी आग, हादसे में एक युवक हुआ घायल। रायपुर में सरस्वती नगर में ऑयल फैक्ट्री में लगी आग, आसपास के मकान भी आग की चपेट में आए। आग लगने से इलाके में मची अफरा तफरी। बुरहानपुर में आग का तांडव, 10 मकानों में लगी भीषण आग, लोगों ने किसी तरह से बचाई जान, घरेलू सामान सहित 10 से अधिक छोटे मोटे जानवर भी जले। नावरा चौकी के ग्राम घाघरावाड़ा का मामला। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच दिल्ली के स्कूलों के लिए जारी दिशा निर्देश जारी किया गया। शिक्षा निदेशालयों ने जारी की गाइडलाइंस, मास्क पहनना होगा अनिवार्य। दिल्ली से सटे नोएडा में भी कोरोना संक्रमण बढ़ा, एक दिन में 70 नए संक्रमित मरीज सामने आए, जिनमें 14 बच्चों भी संक्रमित पाए गए। संक्रमित मरीजों में नए वेरिएंट की आशंका, देश में अचानक बढ़े संक्रमण के बाद संक्रमित मरीजों की जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा रही है।